दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आपका Earn With Rk में स्वागत है। दोस्तों आज हम फिर लेकर आए हैं आपको कुछ खास खबरें और इस वीडियो में हम आपको पहले बताएंगे कुछ अल्ट कॉइन, बिटकॉइन और Ethereum और बड़े-बड़े कॉइन के कुछ प्राइस के बारे में एनालिसिस करेंगे, कुछ बात करेंगे और उसके बाद आपको एक ऐसे कॉइन के बारे में बताएंगे जिसकी आज कीमत जो है बिटकॉइन से तीन गुना ज़्यादा हो गई है, मतलब वो अड़तीस हजार डॉलर तक पहुंच गया था। उसके बारे में आपको बताएंगे। तो हम उस कॉइन के बारे में आपको बताएंगे कि उस कॉइन में आपको एंट्री लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, क्या उसका फ्यूचर है और आगे आने वाले टाइम में उसका क्या हो सकता है। दोस्तों तो ये वीडियो आपको पूरा देखना है और पूरा देखोगे बहुत मजा आएगा। आप दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे बता दूं कि सबसे पहले आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि हमारे जो है नब्बे हज़ार सब्सक्राइबर होने जा रहे हैं और हो गए हैं, थोड़ा सा ही दो तीन सब्सक्राइबर की कमी है तो मेरे हिसाब से आज रात तक पूरे हो जाएंगे। लेकिन मुझे एक शिकायत है आप लोगों से कि करीबन छियालीस परसेंट लोगों ने हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया है। रिक्वेस्ट है कि जाके सब्सक्राइब कर लो, घंटी का बटन दबा लो यारो, क्या देर लगती है आपको। तो दोस्तों जल्दी से ये काम कर लो और ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है उसको फॉलो भी कर लेना। दोस्तों सबसे पहले चलते हैं हम आज बिटकॉइन की कीमत पर। आपको मैं दिखाता हूं कि बिटकॉइन का प्राइस इस समय चल रहा है ग्यारह हजार छह सौ चौवालीस। और दोस्तों जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था, जब ग्यारह हज़ार दो सौ पे बिटकॉइन गिर गया था नीचे बुरी तरीके से, मैंने कहा था कि ये बिटकॉइन इससे नीचे नहीं जाएगा और इससे ऊपर फिर बुलिश मोड में ये आ रहा है। तो अभी आप देखोगे कि ये जो पैटर्न बनना है इनवर्स हेड एंड शोल्डर, आपको मैं दिखा रहा हूं स्क्रीन पर। इस पैटर्न से ये क्लियर हो रहा है कि ये बुलिश मोड में है इस समय बिटकॉइन, और बिटकॉइन जो है वो अभी जा सकता है ग्यारह हजार आठ सौ, ग्यारह हजार नौ सौ तक जा सकता है इस हिसाब से। और मैं आपको एक दूसरा भी चार्ट दिखा रहा हूं, इस चार्ट में भी हमने ड्रॉ लाइन डाल रखी है और इसमें हम आपको दिखा रहे हैं कि इसका जो सपोर्ट लेवल है वो करीबन इस समय ग्यारह हजार के आसपास है और रेजिस्टेंस लेवल है वो करीबन चल रहा है अभी बारह हजार के आसपास। तो दोस्तों ये थे बिटकॉइन के प्राइस की एनालिसिस। और अब बात करते हैं Ethereum के प्राइस के बारे में। और जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बताया था कि Ethereum जो है वो बुल रन करने जा रहा है और बुल रन को फॉलो कर रहा है। आप देखिए Ethereum ने एकदम कहां वो चार सौ डॉलर से भी नीचे चल रहा था और एकदम बुलिश मोड लिया और 418 पर पहुंच गया है। और मैं आपको Ethereum के बारे में भी बताता हूं कि ये भी अभी बुलिश मोड में है। जैसे आप देख रहे होंगे कि डीफाई जो है, Ethereum बेस्ड जो डीफाई है वो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, बहुत ही अच्छा जा रही है। तो इसी तरीके से Ethereum के प्राइस पर भी इसका इम्पैक्ट पड़ता है। और आप देख सकते हैं कि 417 पर इस समय Ethereum चल रहा है और इसका 450 तक का रेजिस्टेंस लेवल है, तो वो वहां तक पहुंच सकता है दोस्तों। तो ये Ethereum की प्राइस की बात थी। तो आप देख रहे हैं हमने ये जो चार्ट बना रखे हैं, आप भी इस तरीके से चार्ट बना सकते हैं, TA कर सकते हैं। आप हमारा EliteCryptoTool यूज कीजिए, बिल्कुल फ्री है और बहुत सारी चीज़ें इसमें आपको सीखने को मिलेंगी। इसमें टेक्निकल एनालिसिस आपको सीखने को मिलेगा, आपको इसमें फंडामेंटल एनालिसिस सीखने को मिलेगा, इसमें आपको सेंटीमेंट आपको सीखने को मिलेगा और इसमें बहुत सारी चीज़ें, न्यूज़, इवेंट, आपको बहुत सारी चीज़ें जो है वो आपको सीखने को मिलेंगी और आप एक अच्छे ट्रेडर बन के निकल सकते हैं। दोस्तों एक रिक्वेस्ट आपसे और है कि आप जो है वो कमेंट सेक्शन में आप ये कमेंट करके बताएं कि बिटकॉइन और Ethereum की प्राइस आने वाले तीन महीने में कितनी रह सकती है। अगर आपके कमेंट सही होंगे और अगर आपका वो प्रेडिक्शन जो है वो सही निकलेगा तो हम जरूर आपको कुछ ना कुछ इनाम या गिव अवे प्रस्तावित करेंगे। और आपको नीचे कमेंट जरूर करना है कि बिटकॉइन की प्राइस जो है वो तीन महीने के बाद और Ethereum की प्राइस तीन महीने के बाद कितनी रहनी चाहिए। दोस्तों ये कमेंट आपको जरूर करना है। दोस्तों तो चलते हैं अब हम उस कॉइन के ऊपर जिस कॉइन ने आज तहलका मचा रखा है और वो कॉइन है जिसका नाम है यार्न फाइनेंस। दोस्तों यार्न फाइनेंस जिसका नाम शॉर्ट में इसको बोलेंगे ईफी। और आप देखिए कि ईफी ने आज कमाल कर दिया। आज ईफी जो है वो अड़तीस हजार डॉलर, अड़तीस हजार छह सौ डॉलर पर पहुंच गया था, बिटकॉइन से करीबन तीन गुना ज्यादा। और दोस्तों मैं आपको बताऊं यार्न फाइनेंस के बारे में कि 16 दिन में यार्न फाइनेंस ने 840% गेन किया है। ये एक बहुत बड़ा भयंकर गेन है और आप देख सकते हैं कि इसी गेन के कारण ये बिटकॉइन को पछाड़कर अड़तीस हजार आठ सौ छह सौ डॉलर के आसपास आज पहुंच गया था। तीन बिटकॉइन को खर्च करके आप यार्न फाइनेंस का एक टोकन ले सकते हैं दोस्तों। और मैं आपको बताऊं कि इसकी लिस्टिंग जो है वो बाइनेंस पर है। बाइनेंस की ये मैं बता रहा हूं जो स्थिति पहुंच गई थी अड़तीस हजार डॉलर पर। अब इसका, इसका प्राइस इतना ज़्यादा क्यों हो रहा है, तो मैं आपको बताऊं कि ये एक बेहतरीन डीफाई है और इसके बहुत ही लिमिटेड कॉइन है, केवल तीस हजार कॉइन जो है वो इसके बनेंगे, मतलब अवेलेबल है। और जो मार्केट में सर्कुलेटेड कॉइन है वो केवल उनतीस हजार समथिंग, मतलब 400 कॉइन के आसपास जो है वो मार्केट में सर्कुलेटेड है। तो आप देख रहे हैं इसका अभी जो रैंक आ गया है कॉइन मार्केट कैप में वो करीबन 36 पर आ गया है। और ये जो कॉइन है इसकी टोटल सप्लाई मैं आपको बता रहा हूँ, टोटल सप्लाई तीस हज़ार है और करंट सप्लाई जो है उनतीस हज़ार नौ सौ तिरसठ है इस समय। मतलब कुछ ही कॉइन जो हैं जो अभी मार्केट में सर्कुलेशन में नहीं है दोस्तों। तो ये बहुत अच्छा कॉइन मैं इसलिए नहीं कह सकता आपको इन्वेस्टमेंट करने के लिए कि ये बहुत हाइप पे चल रहा है इस समय, और अगर आप इस हाइप पे इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हो सकता है आपको आने वाले टाइम में दोस्तों नुकसान हो। और हम आपको बताएं आपको कि हमने पिछले वीडियो में आपको बहुत सारे कॉइन के बारे में बताया था, जैसे लैंड था, पोलका पोलका डॉट था और बहुत सारे कॉइन थे जो सब ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। इस समय आप जाके देख सकते हैं, हमारे पिछले वीडियो में जाके चेक कर सकते हैं। पोलका डॉट ने टू एक्स गेन किया था जो हमने बताया था आपको, तो आप जाके एक बार चेक करिए हमारे पिछले वीडियो और आप देखिए कि क्या पोजीशन थी जो हमने आपको कुछ कॉइन बताए थे लॉन्ग टाइम, मिड टाइम और शॉर्ट टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए दोस्तों। तो अब चलते हैं कुछ खास खास खबरों पर। तो मैं आपको बताऊं पहली खबर जो है, तो दोस्तों पहली खबर लेते हैं Ethereum Classic की तरफ से और बहुत ही सनसनीदार खबर है। और मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूं कि क्या बिटकॉइन का नेटवर्क हैक हो सकता है? क्या आपको लगता है कि बिटकॉइन हैक हो सकता है? आपको लगेगा कि नहीं हैक हो सकता है, लेकिन एक परिस्थिति है जिसमें बिटकॉइन भी हैक हो सकता है। दोस्तों बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को पता नहीं होती, जैसे उसमें 51 अटैक भी होता है और बहुत सारी क्रिप्टो से रिलेटेड और भी चीज़ें होती हैं जो आपके समझ में नहीं आती। तो आप हमारे EliteCryptoTool को यूज कर सकते हैं और EliteCryptoTool पे जाके 51% अटैक पर जाकर आप इसके बारे में पूरा पढ़ सकते हैं कि ये किस तरीके से होता है। तो दोस्तों मैं अब बताता हूं आपको Ethereum Classic के बारे में। ये तीसरा अटैक है Ethereum Classic के ऊपर और आपको थोड़ा सा सरल भाषा में समझा देता हूं कि 51 अटैक क्या होता है। 51 अटैक ये होता है कि जब किसी कॉइन की जो टोटल हैश रेट है उस पर इक्यावन परसेंट कोई अगर कब्जा कर लेता है तो इसे 51% अटैक करते हैं। और 51% अटैक में जब 51% जो है वो कब्जा हो जाता है हैश रेट पर, तो वो बंदा अपने हिसाब से उसको, अपने हिसाब से उस कॉइन को जो है वो चला सकता है, नेटवर्क को कंट्रोल कर सकता है। तो दोस्तों ये जो 51% अटैक है ये Ethereum Classic पर हुआ और इसका हुआ ये कि उसने OKX में करीबन 5.6 मिलियन जो थे वो उसमें से Ethereum Classic जो थे वो डाले और उसमें डालने के बाद उसने Ethereum Classic को वहां से डबल स्पेंड किया, मतलब एक ही कॉइन को उसने दो बार यूज किया। पहले कॉइन से उसने जेट कैश लिए और जेट कैश करने के बाद उसने वही ट्रांजैक्शन जो है वो अपने नेटवर्क से कैंसिल करा दी और कैंसिल कराने के बाद वो कॉइन जो है वो वापस उसी के पास आ गए। दोस्तों ये 51 अटैक था और इसमें OKX को करीबन 5.6 मिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है। दोस्तों इस तरीके से ये और भी कॉइन के ऊपर 51 परसेंट अटैक हो सकता है। इवन बिटकॉइन भी जो है वो इससे अछूता नहीं है, 51 परसेंट अटैक बिटकॉइन पर भी हो सकता है, लेकिन ये असंभव है क्योंकि बिटकॉइन की जो नेटवर्क है, जो हैश रेट है, वो बहुत जगह डिस्ट्रीब्यूटेड है, जगह जगह डिस्ट्रीब्यूट है, मतलब बहुत सारे लोगों में किसी के 6 परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट, दस परसेंट, इस तरीके से लोगों ने बिटकॉइन की हैश पावर जो है वो डिस्ट्रीब्यूट कर रखी है। दोस्तों अगली खबर पे चलते हैं और अगली खबर भी बहुत अच्छी आ रही है और वो आ रही है चाइना की तरफ से। मैं आपको बताऊं कि चाइना जो है वो हर दो महीने में एक लिस्ट जारी करता है जिसमें वो कॉइन्स के, क्रिप्टो कॉइन्स के लिस्ट देता है कि कौन सा कॉइन जो है पहले नंबर पर है, कौन सा दूसरे नंबर पर है, कौन सा तीसरे नंबर पर। दोस्तों आपको पता होगा कि चाइना जो है उसने cryptocurrency को बैन कर रखा है, लेकिन उसके बावजूद भी उसकी जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री है वो हर दो महीने के बाद एक लिस्ट जारी करती है cryptocurrency के बारे में, अपनी टैली देती है और बताती है कि कौन सा कॉइन जो है वो फर्स्ट लेवल पर चल रहा है। इस तरीके से आप देख रहे होंगे कि 37 कॉइन्स की उसने अभी लिस्ट दी है और EOS जो है वो पहले नंबर पर है, उसके बाद Ethereum को दूसरे नंबर पर लेके आए हैं। और दोस्तों मैं आपको बताऊं कि तीन कैटेगरी में वो इसको चेक करते हैं। पहली कैटेगरी जो है वो है बेसिक टेक्नोलॉजी, बेसिक टेक्नोलॉजी कैसी है, और दूसरी कैटेगरी जो है वो उसकी है एप्लीकेबिलिटी, कि एप्लीकेबल कितना है वो कॉइन, और तीसरी कैटेगरी है क्रिएटिविटी, कितना क्रिएटिव उसमें काम किया जा सकता है। तो उस पर सबसे पहले जो नंबर आता है वो EOS का आता है और उसके बाद आई Ethereum का आता है, तीसरा नंबर है IOST का, चौथा है ट्रोन का। इस तरीके से नंबर चले हैं। और बिटकॉइन की जो लिस्ट थी पिछले दो महीने में वो थी बारहवें स्थान पर, लेकिन अब बिटकॉइन आ गया है चौदहवें स्थान पर। दोस्तों ये लिस्ट थी चाइना की तरफ से और बड़ा अचंभा होता है कि चाइना ने अगर क्रिप्टो को अपने देश में बैन कर रखा है तो ये लिस्ट जारी करने की क्या ज़रूरत है हर दो महीने में। दोस्तों अगली खबर पे चलते हैं और वो भी आ रहा है चाइना की तरफ से। चाइना की खबर बहुत अच्छी खबर है ये कि उसने अपने डिजिटल करेंसी का वॉलेट जो है वो लागू चालू कर दिया है। दोस्तों ये आप दिखा रहा हूं मैं आपको कि ये उन्होंने लॉन्च किया है बैंक डिजिटल करेंसी का वॉलेट जिसका नाम है रैन मिनीवी। रैन मिनीवी करके ये वॉलेट है और इस वॉलेट में आप युआन को डिजिटल रूप से, डिजिटल करेंसी के रूप में उसमें आप रख सकते हैं। चार तरीके के ये जो वॉलेट बनाए गए हैं उनको चार कैटेगरी में बांटा गया है। पहले कैटेगरी में आप पाँच लाख रख सकते हैं युआन डिजिटली, और दूसरे कैटेगरी में आप जो है वो पचास हज़ार रख सकते हैं, तीसरे कैटेगरी में आप दस हज़ार रख सकते हैं युआन, और चौथी कैटेगरी में आप पाँच हज़ार युआन जो है वो उसमें रख सकते हैं। इसी तरीके से इन अलग-अलग कैटेगरी में आप जो ट्रांसफ़र करना है युआन को या डिजिटल करेंसी को, उसकी भी कुछ इन्होंने लिमिट बना रखी है, उस लिमिट के अनुसार ही आप इसमें से युआन को खर्च कर सकते हैं। दोस्तों ये सारी खबरें मैंने आपको बताई, और जाने से पहले आपसे एक बार रिक्वेस्ट करता हूं कि आप हमारे twitter को जरूर फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि उसमें बहुत सारी खबरें आती हैं टाइमली, और हम लोग प्लानिंग कर रहे हैं कुछ गिव अवे भी चालू करने का twitter पे, तो आपको twitter फॉलो करने में टाइम नहीं लगेगा। आप जाइए फटाफट twitter को आप फॉलो करिएगा और आपको मज़ा आएगा, वहाँ बहुत सारी चीज़ें आपको नई देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों दूसरी बात यह है कि twitter के साथ आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल में हम जैसे बताते आए हैं हर वीडियो में कि हम आपको सिग्नल्स देते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, बहुत अच्छे सिग्नल्स होते हैं, जो लोग हमारे यूज़ कर रहे हैं वो जानते हैं और दूर दूर तक तारीफ भी करते हैं। तो जाइए, देर मत करिए, अपना नुकसान मत कीजिए, नॉलेज ग्रहण कीजिए और सीखिए। twitter को आप फटाफट जाके और टेलीग्राम को आप फटाफट जाके ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। और आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लो, और अगर वीडियो आपको हमारे पसंद आते हैं तो लाइक ज़रूर कर लो, अगर नहीं पसंद आते हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद अगर आपको और अच्छे लगते हैं तो शेयर कर दो, जिससे और लोग भी जो हैं वो अवेयर रहें कि हम जो हैं आपको कुछ जल्दी जल्दी कुछ दिनों बाद आपको हम इस तरीके की खबरें और जागरूकता भरी cryptocurrency से रिलेटेड बहुत सारी नॉलेज आपको टाइम टू टाइम देते रहते हैं। दोस्तों तो आज के लिए इतना ही, अगली बार फिर किसी नई ताज़ा अपडेट के लिए आपसे फिर मुखातिब होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।